प्रोडक्ट वहां पर भेजा जाएगा। पांचवा स्टेप क्या है? स्टाफ रिक्रूटमेंट होगा। छठा स्टेप क्या है? आपके business की marketing strategy, sales स्ट्रेटेजी। तो आपकी कंपनी उस कंज्यूमर को क्या सपोर्ट देगी? कौन कौन से ऐसे तरीके हैं जिससे business का डेवलपमेंट किया जा सकता है, एक्सपेंशन किया जा सकता है? दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम है डॉक्टर Amit Maheshwari, मैं सीईओ एंड फाउंडर डायरेक्टर हूं मेटास ओवरसीज लिमिटेड कंपनी का। हमारी company stainless steel modular kitchen की मैन्युफैक्चरिंग करती है, हम एक्सपोर्ट करते हैं और आज पूरे भारतवर्ष में हमारा business Network है। किसी भी business में अगर एक्सपोनेंशियल ग्रोथ चाहिए तो business का नेटवर्क डेवलप करना बड़ा जरूरी है। आज मैं आपको बताऊंगा कि business डेवलपमेंट में business में नेटवर्क को कैसे डेवलप किया जाता है और डेवलप करने के क्या डिफरेंट डिफरेंट मोड हैं। Development of business distribution network, ध्यान रखिएगा, अगर आप अपने business में Distribution Channel बना लेते हैं तो कहीं ना कहीं आपने बी टू बी नेटवर्क के जरिए कंज्यूमर तक पहुंचने के लिए नया नेटवर्क डेवलप कर लिया है, जिससे आपके पास रेगुलर सेल भी रहेगी और business एक्सपेंशन की ओर बढ़ता रहेगा। तो कौन-कौन से ऐसे तरीके हैं जिससे business का डेवलपमेंट किया जा सकता है, एक्सपेंशन किया जा सकता है और sales Network बनाया जा सकता है? सबसे पहला है franchisee, दूसरा distributorship, तीसरा डीलरशिप और चौथा C and F, super stockist, C and F भी बोलते हैं। तो हम बात करते हैं franchisee business की। देखिए franchisee का मतलब क्या है? आपके business की सक्सेस को कोई दूसरा व्यक्ति एज इट इज बाय कर लेता है, मतलब आपके business के मॉडल को खरीद लेता है। आपके पास एक सक्सेसफुल business मॉडल है जिससे आप अच्छा प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं, सर्विसेज दे रहे हैं, साथ में अच्छा प्रॉफिट कमा रहे हैं। अब franchisee लेने वाला व्यक्ति, मतलब franchisee, और आप अगर कंपनी है तो आप हो गए फ्रेंचाइजर, उन दोनों के बीच में एक ट्रांजैक्शन होती है कि भाई हम आपके business के सक्सेस मॉडल को खरीद लेते हैं और इस मॉडल को खरीदने के बाद हम इस मॉडल के सक्सेस फार्मूला को अपनी स्टेट, अपने जोन, अपने एरिया में लगाएंगे और आने वाले business में एक शेयरिंग करेंगे। तो उसको हम बोलते हैं franchisee business. तो इनके लिए क्या-क्या जरूरत है मैं भी आपको बताने वाला हूं और कैसे किया जाता है। दूसरा है Distributor, और Distributor का मतलब क्या है? आपकी फैक्ट्री में, आपकी यूनिट में जो भी मेटल प्रोड्यूस हुआ उसका ऐसा चैनल बनाना जहां से वो आगे बी टू बी में या बी टू सी में या बी टू जी में आसानी से डिस्ट्रीब्यूट हो जाए, उसको बोलते हैं Distribution Network. नेक्स्ट हो गया डीलर। आपके प्रोडक्ट मल्टीपल लोग सेल कर रहे हैं और ऐसे लोग जो आपकी इंडस्ट्री के हैं वो भी आपका मटेरियल सेल कर रहे हैं, तो वो आपके ऑथराइज्ड डीलर या आपके अपॉइंटेड डीलर भी हो सकते हैं। C&F हो गया, सुपर स्टॉकिस्ट हो गया। C&F का मतलब है कैरी एंड फॉरवर्ड। आप देखिए ज्यादातर बड़े बिजनेसेस में ना कोई एक सेंट्रल जोन होता है जहां पर प्रोडक्शन किया जाता है। उसके बाद कैरी एंड फॉरवर्ड, एक किसी पर्टिकुलर, जैसे इंडिया की अगर बात करूं, पांच जोन बना दिए, north India, south India, east India, west India, central India, और यहां पर पांच अपने C&F अपॉइंट कर दिए जिनका काम क्या है, आपसे कैरी करेगा और आगे Distributor को, डीलर को, होलसेलर को, मटेरियल को डिस्ट्रीब्यूट करेगा। तो ये तरीका होता है C&F के जरिए। एक और इसी का तरीका होता है सुपर स्टॉकिस्ट, मतलब एक व्यक्ति जो आपकी कंपनी का जितना प्रोडक्शन होता है वो ले लेता है और स्टॉक करने के बाद आगे उसको Distribution Network में बांटता है। समझने में थोड़ा टिपिकल लग रहा होगा, लेकिन धीरे-धीरे चीजों को सीखेंगे, समझेंगे तो आप आसानी से अपने business में नेटवर्क बना पाएंगे। अब सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात है, चाहे आप कोई भी business Network बनाएं, सामने वाला व्यक्ति आपसे माँगता है business का प्लान, आपके business की स्ट्रेटेजी, आपके business की marketing strategy, sales strategy, business development का पूरा प्रारूप, इन्वेस्टमेंट का प्रारूप, और उसके बाद में होने वाली sales एक्सपेक्टेड क्या होगी और प्रॉफिट क्या होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको ड्राफ्ट करना होता है business proposal, चाहे आप franchisee करें, डीलरशिप करें, distributorship करें, C&F करें, सुपर स्टॉकिस्ट करें, कुछ भी करें। एक व्यक्ति जो आपका business खरीदने आया है वो business में एक पार्टनर के रूप में है, पर डायरेक्ट आपकी कंपनी से एसोसिएट नहीं है। तो सबसे पहला आपका proposal जब ड्राफ्ट करना है तो कैसा होना चाहिए, कंपनी की प्रोफाइल सबसे पहले होनी चाहिए फ्रंट पे कि आपकी कंपनी की क्या प्रोफाइल है, आपकी कंपनी क्या है, कब एस्टेब्लिश हुई, क्या क्या प्रोडक्ट बनाती है, क्या क्या सक्सेस हासिल की, किस तरह के कंज्यूमर आपके पास हैं और उन कंज्यूमर से मिलने वाले जो आ, sales का वॉल्यूम है लगभग कितना आता है, और आगे आपका भविष्य में विजन क्या है, आपका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ, आपकी कंपनी का मतलब कब आपकी कंपनी स्थापित हुई। जैसे दिखा होगा कि भाई आपने देखा रिलायंस कंपनी है आ, सन 1975 से है, कोई कंपनी 1960 से है, कोई अठारह से है, तो आपका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ, कितने समय अवधि से आप इस व्यापार में हैं और आपकी कंपनी का विजन क्या है, आने वाले समय में आप कितना बड़ा नेटवर्क डेवलप करेंगे, वर्तमान में sales का वॉल्यूम क्या और भविष्य में sales का वॉल्यूम क्या होगा, आपकी कंपनी के गोल्स क्या हैं, कि हमारी कंपनी का गोल है कि हम पूरे इंडिया के अलावा फिर हम साउथ एशिया, मिडिल एशिया सब जगह business करेंगे। फिर आपकी कंपनी के अचीवमेंट्स क्या हैं, मतलब किस तरह के बायर आपके पास हैं, क्या क्या टॉप अवार्ड, रिगार्ड और क्या क्या रिकॉग्निशन आपको मिली हुई है वो सारी, और आपकी कंपनी के प्रोडक्ट्स क्या हैं, इसकी पूरी डिटेलिंग होनी चाहिए। उसके बाद में फ्यूचर ग्रोथ पॉसिबिलिटी कितनी है, मतलब जो प्रोडक्ट आप बना रहे हैं, जिस प्रोडक्ट या सर्विस में आप डील कर रहे हैं, उसके आने वाले पाँच वर्षों में, दस वर्षों में, पंद्रह वर्षों में फ्यूचर की ग्रोथ पॉसिबिलिटी कितनी है, कितना वो इंडस्ट्री आगे बढ़ेगी और उस इंडस्ट्री के आगे बढ़ने के हिसाब से आप अपनी कितनी ग्रोथ मानकर चलते हैं, इसकी पूरी ड्राफ्टिंग करनी होती है। उसके बाद आपको बताना होता है कि अगर आप मेरे business पार्टनर बनना चाहते हैं तो मेरी आपसे कुछ रिक्वायरमेंट है, चाहे आप डीलरशिप करें, चाहे distributorship करें, चाहे franchisee करें, चाहे C&F या सुपर स्टॉकिस्ट बने। हाँ, ये डिफरेंस है कि franchisee के लिए अलग तरह का क्राइटेरिया है, डीलरशिप के लिए अलग तरह का क्राइटेरिया है, distributorship के लिए अलग तरह का क्राइटेरिया है। तो मैं बात करता हूँ रिक्वायरमेंट कि आप अगर मेरे साथ business करना चाहते हो कितना एरिया मुझे मिनिमम रिक्वायर्ड है, उसके बाद टोटल इन्वेस्टमेंट कितना आने वाला है, प्रॉफिट रेशो क्या होगा, मतलब जो आपकी कंपनी का प्रोडक्ट उसका एमआरपी है, उसका सेलिंग प्राइस है, उस सेलिंग प्राइस को किस तरह से आप डिस्ट्रीब्यूट करेंगे आपस में, प्रोडक्ट कॉस्ट कितनी होगी, मतलब आप क्या लेंगे और उसको कितना मार्जिन होने वाला है, चाहे वो बी टू बी करे या बी टू सी करे। प्रोसेस पीरियड क्या रहेगा, पूरा अगर सेटअप वो बना के तैयार करता है कितनी समय अवधि में, तीन महीने में, छह महीने में, एक साल में, पांच साल में, कब उसका सेटअप बन के तैयार होगा। जब सेटअप बन के तैयार हो जाएगा और business चलना शुरू हो जाएगा तो मंथली ऑपरेटिंग कॉस्ट कितनी आने वाली है, मतलब उसका महीने का कितना खर्चा होगा, कितने एम्प्लॉयज चाहिए, कितना रेंट होगा, कितना इलेक्ट्रिसिटी होगा, कितना स्टाफ सैलरी होगा, कितना मिसलेनियस एक्सपेंस होगा, ये सारी चीजें। एक्सपेक्टेड sales एंड टर्नओवर कितनी होगी, मतलब एक व्यक्ति ने इतना एरिया दे दिया, इन्वेस्टमेंट लगा दिया, प्रॉफिट रेशो समझ लिया, मंथली ऑपरेटिंग कॉस्ट समझ लिया, तो वो ये भी तो पूछेगा मेरी एवरेज सेल कितनी होगी। तो आप बताएँगे कि हमारे business एक्सपीरियंस के आधार पर वर्तमान में हमारी एक्सपेक्टेड सेल ये है और भविष्य में इस स्पीड से ग्रो होने वाली है। साथ में बीईपी, ब्रेक इवन पॉइंट, मतलब वो व्यक्ति कितनी सेल कर ले कि उसके business में प्रॉफिट और loss, no profit no loss पर आ जाए business. ब्रेक इवन पॉइंट का मतलब है ना तो प्रॉफिट और ना लॉस, मतलब आपके उसके सारे खर्चे पूरे हो जाएं, कितनी सेल कर ले। उदाहरण के लिए बताता हूं, मान लीजिए एक business की ऑपरेटिंग कॉस्ट है पचास हजार रुपये महीना और वो व्यक्ति पांच लाख रुपए की सेल करता है और पांच लाख की सेल पर उसका दस परसेंट प्रॉफिट है। तो कहने का मतलब तो प्रॉफिट पचास हजार आया, पर एक्चुअल में उसका प्रॉफिट जीरो हो गया, वो ब्रेक इवन पॉइंट पर आ गया। क्यों? क्योंकि खर्चा पचास हजार है और प्रॉफिट भी पचास हजार है, तो उसका खर्चा बराबर जीरो हो गया, उसके ऊपर कोई बर्डन नहीं आया। इसको बोलते हैं ब्रेक इवन पॉइंट। कितनी समय अवधि में वो ब्रेक इवन पर पहुंच जाएगा। और R O I, return on investment, उस व्यक्ति ने जितना पैसा आपके व्यापार में लगाया था, उस पूरे प्रोजेक्ट पे लगाया था, उसका रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट कितना होने वाला है, कितनी समय अवधि में वो पूरा पैसा उसका वापस उसके पास आ जाएगा, इसका पूरा डिटेल आपको बनाना होता है। मैं एग्जाम्पल के रूप में मेटास लाइफस्टाइल का franchisee proposal मैंने कई बार अपने यूट्यूब चैनल पर दिखाया, आप उसको जरूर देखें। उस proposal के माध्यम से हमने पूरे इंडिया में franchisee शोरूम बना दिए, तो वो राइट एग्जाम्पल होगा। उसके बाद में आपका क्या काम है कि आप जब एक व्यक्ति आपकी कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार है, खर्चे को बियर करने के लिए तैयार है, sales के वॉल्यूम को अचीव करने के लिए तैयार है, तो आप सपोर्ट क्या देंगे? जैसे कंपनी के प्रोडक्ट संबंधित सपोर्ट होती है, प्रोडक्ट से रिलेटेड ट्रेनिंग, प्रोडक्ट की इंफॉर्मेशन, प्रोडक्ट से संबंधित जो भी उसकी रिक्वायरमेंट है वो सारी चीज़ें। प्री सेल सपोर्ट, सेल होने से पहले सपोर्ट क्या होगी, जैसे कैटलॉग है, ब्रोशर हैं, इंफॉर्मेटिव बुलेटिन्स हैं, उसकी जानकारी है पूरी, तो प्री सेल हो गई। आफ्टर सेल सपोर्ट क्या होगी, जब प्रोडक्ट कंज्यूमर को बिक जाएगा तो आपकी कंपनी उस कंज्यूमर को क्या सपोर्ट देगी। उसके बाद टेक्निकल सपोर्ट क्या होगी, जैसे इंस्टॉलेशन से संबंधित है, हमारी कंपनी है तो प्रोडक्ट इंस्टॉल करके देती है, आफ्टर सेल सर्विस देती है, हम देती है। marketing सपोर्ट क्या होगी, मतलब आप उस business को उस पर्टिकुलर जोन में डेवलप करने के लिए क्या सपोर्ट करेंगे, कितनी marketing पर बजट लगाएंगे या कितना सेंट्रल बजट लगाएंगे और कितना उस पर्टिकुलर जोन में बजट लगाएंगे, ताकि marketing की वजह से लीड जनरेट हो और लीड जनरेशन को कन्वर्ट किया जा सके सेल में। और पूरा रोड मैप बताएंगे कि पूरे उस business को कैसे शुरू किया जाना चाहिए। मतलब पहला स्टेप क्या है, एरिया रिक्वायर्ड। दूसरा स्टेप क्या है, इतनी इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए। तीसरा स्टेप क्या है कि भाई इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होगा। चौथा स्टेप क्या है, प्रोडक्ट वहां पर भेजा जाएगा। पांचवा स्टेप क्या है, स्टाफ रिक्रूटमेंट होगा। छठा स्टेप क्या है, स्टाफ की ट्रेनिंग होगी। सातवां स्टेप क्या है, sales और marketing के लिए लोगों को ट्रेंड करने के बाद मार्केट में भेजा जाएगा। आठवां स्टेप क्या है, जब marketing हो जाएगी तो जो लीड जनरेट होंगी उनको कन्वर्ट किया जाएगा। नौवां स्टेप क्या है, सेल की जाएगी। दसवां स्टेप क्या है, क्लाइंट का फॉलोअप लिया जाएगा। ग्यारहवां स्टेप क्या है कि जब फॉलोअप लेंगे तो रीसेल जनरेट होगी। तो आपको वो स्टेप पूरा रोड मैप बना के देना होगा कि अगर कोई व्यक्ति आपके साथ मिलकर काम करता है तो किस तरह से business का नेटवर्क डेवलप कर सकता है।
आपके मन में business के नेटवर्क से संबंधित जो भी प्रश्न है, अगर या आप अपनी कंपनी में dealership, distributorship, C and F, super stockist develop करना चाहते हैं और business को एक्सपेंशन की ओर ले जाना चाहते हैं, तो पर्सनल कंसल्टिंग के लिए मेरी टीम को अभी कॉन्टैक्ट करें। और कोई प्रश्न है तो वो कमेंट बॉक्स में लिखें, हम उसका जवाब कमेंट बॉक्स में भी आपको जरूर देंगे। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं और ईश्वर से कामना करता हूं कि आप पूरी शिद्दत के साथ अपना business का नेटवर्क बनाएं और अपने business को नेक्स्ट लेवल लेके जाएं। मैं डॉक्टर Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।